शिरिप्भक्त मालमी प्रभुभक्ती के मार का अंसरन करने वाले भक्त राजा हरीश चंद्र आदिप्रोपकारी भक्त सुनो हरीश चंद कथा व्यथा बिन द्रव्यों दियो तथा नहीं राखी बेची सुत्तिया अक्तन है सुरत सुधन्वा जो सो दोस के करत मरे संख और लिखित विप्रभ्यों मेलों मन है इंद्र और अगनी गेश शिवी पे प्रिक्षा लेन काटी दियो मास दिज्यों साचियों जानियों पन है भरत दधीच आदी भागवत बीच गाए सबनी सुहाए जिन दियों तन धन है शिरी प्रियादा से कहते हैं अब सत्यवादी राजा हरीश चंद्र की कता सुनी उन्होंने मन में बिना किसी कष्ट का अनभव किये परसंता पुरक विश्या मित्र मुनी को अपना राज्य वैवभव दान कर दिया कुछ भी शेश नहीं रखा पहले संकल्ब को पुरा किया सत्य का पालन करने में अपने समान किसी को नहीं रखा राज्य चोड़ करके काशी पुरी को चले गए वहाँ उन्होंने अपने शीर के साथ ही इस्त्री पुत्र को पेश दिया सत्य की रख्षा करके भगवान जी को परसन्न किया सूरे वंच में त्रिशंकुन नाम के एक परसिद्र चक्रवर्ती समराठ हो गए हैं जिने भगवान विशा मित्र ने अपने योग बल से सर शरीर सर्ग भेजने का प्रेतन किया था माराज हरीश चंद्र उन्हें त्रिशंकु के पुत्र थे वे बड़े ही धर्मात्मा सत्य प्रायन तेथा परसिद्ध दानी थे इनके सत्य की प्रिख्षा की गाथा परानोंस में परसिद्ध है इनकी पत्नी शैब्या थी तेथा पुत्र का नाम रोहित था सुरत और सुधन्वा दोनों बड़े भारी भगत थे शंक और लिखिद दोनों ब्रामनों के मन मलिन थे उन्होंने दोनों भगतों को मिध्या दोश लगाया और वे अपने पाप से मर के शर्नागत रक्षक राजा शिबी के पास प्रिक्षा लेने के लिए इंद्र और अगनी देव बाज और कबूतर बन करके गे शर्नागत कबूतर की रक्षा करते हुए परसन होकर के उन्होंने बाज को अपने शीर का मास काट करके दे दिया तब दोनों को विशाश हुआ कि राजा अपने प्रन का पालक और सच्चा धर्मात्मा है छपपया में आई शेश भरत और धदिची आदि भक्तों की कथाईं शिरिमत भागत में कही गी हैं जिन्होंने प्रोकार में अपना तन मन और धन अरपन किया वे भक्त संसार में सभी को प्रिये हैं शिरी हरीश चंदर जी सूरी वंच में त्रिशंक को नाम के एक परसिद्ध चक्रवति समराठ होके हैं जिन्होंने मुनी विश्वमितर ने अपने योग बल से सर्श्रीर सर्ग भेजने का प्रेतन किया था महराज हरीश चंदर उन्हें त्रिशंक को के पुत्र थे ये बड़े ही धर्मात्मा सत्यप्राइन तथा परसिद्ध दानी थे इनके राचे में प्रजा बड़ी सुखी थी और दर्भुक्षय महामारे आदि उप्तरव कभी नहीं होते थे महराज हरीश चंदर के यज से त्रिभन भार गया देवरिशी नारत के मुक्ष से इनकी परशंचा सुनकर के देवराज इंद्र इर्शा से जाल उठे और उनकी प्रिक्षा के लिए मुनी विशा मित्तर से प्राथना की इंद्र की प्राथना पर परसन नहों करके मुनी प्रिक्षा लेने को तियार होगी महामुनी विशा मित्तर अयध्या पहुँची राजा हरीश चंदर से बातों ही बातों में उन्होंने समस्तर राज्य दान रोप में ले लिया महराज हरीश चंदर ही भूम अंडल के एक चत राजा थे वे सारा राज्य तो मुनी कोई भेट हो चुका अब वे रहे तो कहां रहें उन दिनों काशी ही एक ऐसा स्थान था जिस पर किसी मनुश्य का अधिकार नहीं समझा जाता था राणी शव्या और पुत्र रोही ताश्य के साथ काशी की तरफ चले गे जाते समय मुनी ने राजा से कहा कि बिना दक्षना के यग्य दान और जप दप आदी सब निश्वल होते हैं आप इस बड़े भारी दान की सांगता के लिए एक हजार सर्न मुद्राइं दक्षना सरूप देजी महराज के पास अब रह ही क्या गया था उन्होंने इसके लिए एक मास्की अब्धी मांगी विशा मितर ने परसंता पुरोक एक मास्का समय दे दिया महराज हरीश चंदर काशी पोचे और शेब्या तथा रही ताश को एक ब्रामन के हाथ बेज़ करके सिम एक चंडाल के यहां बिग गे क्योंकि इसके सिवा अन्हे कोई बाई भी नहीं था इस परकार मुनिक के रिन्द से मुक्त होकर के राजा हरीश चंदर अपने स्वामी के यहां रहकर काम करने लगे इनका स्वामी मरगट का मालिक था उसने इने शम्चान में रहकर के मुर्दो के कहन लेने का काम सोपा इस परकार राजा बड़े साव धानी से स्वामी का काम करते हुए शम्चान में ही रहने लगे इदर राणी शव्या ब्रामन के घर रहकर उसके बरतन साव करती घर में जाड़ वहारी ते थी और कुमार पुषप वाटिकार से ब्रामन के देव पूजन के लिए पुषप लाता राज सुख भोके हुए और कभी कठिन काम करने का अभ्यास ना होने के कारण राणी शव्या और कुमार रोही ताश्यो का शीर अच्चनत प्रिश्रम के कार इतना सुख गया कि उन्हें पहचान ना कठीन हो गया इसी बीच में एक दिन जब कि कुमार पुष्पचन का रहा था एक पुष्पलता के भीतर से एक काले विश्थर सरफ ने उसे डस लिया कुमार का मरिच श्री जमीन पर गिर पड़ा जब शब्या को ये ख़बर मिली तो वैस्वामी के काले से निपट करके विलाब करती हुई पुत्र के शब के पास गई और उसे ले करके दा के लिए शमचान पोची महरानी पुत्र के शब को जिलाना ही चाती थी कि हरीश चंदर ने आकर उससे कफन मांगा पहले तो दमपती ने एक दूसरे को पैचाना ही नहीं परन्तो दुक के कारण शब्या के रूने चीखने से राजा ने रानी और पत्र को पैचान लिया यहां पर हरीश चंदर की तीसरी बार गधिन प्रिक्षा ही शब्या के पास रौही ताश्यू के कफन के लिए कोई कपडा नहीं था परन्तो राजा ने रानी की गिड़कडाने की कोई परवा नहीं की पटा के भाव से पुत्र शोक से कितने ही दुखी क्यों नहूं पर यहां तो यह पटा नहीं थे ये तो मरगट के स्वामी के नोकर थे और उनकी आग्या बिना किसी भी लाश को कहन लिये बिना जलाने देना पाप था राजा अपने धर्म से जरा भी विचलित नहीं हुआ जब राणी ने स्वामी को किसी तरह मानते नहीं देखा तो वह अपने साडी के दो टुकडे करके उसे कफन के रूप में देने को तियार होगी राणी जव ही साडी के दो टुकडे करने को तियार ही कि भगवान नारायन एम मुनी विशा मितर सहित ब्रहमारी देवगन आप अस्तित हुई और कहने लगे कि हम तुमारी धरम पालन की दिटा से अत्यनत परसन नहें तुम तीनों सदे सर्ग में जाकर के अनंत काल तक सर्ग के दिव्य भोगों को भोगो इधर इंदने रोही ताश्य के मृत शिरीर पर अमरत की वर्षा करके उसे जीवित कर दिया कमार सोकर उठे हुए कि भाती उठकड़े हुए हरीश चंदर ने समस्तर देवगान से कहा कि जब तक मैं अपने स्वामी से आग्या ना ले लूँ तब तक यहां से कैसे हट सकता हूँ इस पर धर्म राजने कहा राजन तुमारी प्रिक्षा के लिए मैंने ही चंदाल का रूप धर्म किया था तुम अपनी प्रिक्षा में पूंता उतीन होगी आप तुम सहर्श स्वर्ग जा सकते हो इस पर महराज हरीश चंदर ने का महराज मेरे विरा में मेरी प्रजा यह जह में व्याकुल हो रही होगी उनको छोड़ करके मैं अकेले कैसे सर्ग जा सकता हूँ यदि आप मेरी प्रजा को भी मेरे साथ सर्ग भेजने को तियार हो तो मुझे कोई अपती नहीं अन्य था उसके बिना मैं सर्ग में रहने की पेक्षा उनके साथ नरक में रहना भी अधिक पसंद करूँगा इस पर इंदर ने कहा महराज उन सब के करम तो अलग लग हैं वे सब एक साथ कैसे सर्ग जा सकते हैं यह संकर कहरीश चंदर ने कहा मुझे आप मेरे जिन करमों के कारण अनंत काल के लिए सर्ग भेजना जाते हैं उन करमों का हल आप समको समान लोग से मार दीजिए फिर उनके साथ सर का शनिक सुख भी मेरे लिए सुख कर होगा किन्तु उनके बिना मैं अनंत काल के लिए भी सर्ग में रहना नहीं चाहता इस पर देवराज पर सन्न होगे और उन्हें तथास्तु कह दिया सब देवगन माहराज हरीश चंदर एम शब्या तो था रही टाश को शीरवाद एम नाना परकार के वर्दान दे करके अंतर ध्यान होगे भगवान नारायन देव ने भी उन्हें अपनी अचल भक्ति दे करके किरितात कर दिया इदर सब के सब एउध्यावासी अपने इस्त्री पुत्र एम भिट्यो सहित सदे सर्ग चलेगे बाद में वनी विशामितर ने एउध्यान नगरी को फिर से बसाया और कुमार रोहित को रियोध्या के रज्य सिंगासन पर बिठा करके उसे समस्त भूम अंडल का एक चत्र अधिपती बना दिया इसके आगे प्रभु प्राप्ति के मार का अंसरन करने वाले भक्त हैं राज रिशी भरच जी राज रिशी भरच जी भगवान रिशब देव जी के पुत्तर थे इनी के नाम से इस देश का नाम भारत वर्श पड़ा इनका विस्तत विवरन राजा रहुगन और चड भरच जी शीर्शक से छप्पे यारा में धिया क्या है शीरी भक्तमाल में प्रभु प्राप्ति के मार्का अंसरन करने वाले भक्त शीरी ददी चीजी प्रोक काराई सत्ताम विभुत्या एक बार की बात है तेवराज इंद्र अपनी सबा में बैठे थी उन्हें अभि मान हुआया कि हम तीनों लोकों के स्वामी है ब्रामन हमें यग्य में आहोती देते हैं देवता हमारी उपास ना करते हैं फिर हम सामान ये ब्रामन ब्रस्वती से इतना क्यो डगते हैं उनके आने पर खड़े क्यों हो जाते हैं वे तो हमारी जीवका से पलते हैं ऐसा सोच करके वे राज जी सिंगासन पर डट कर बैठके भगवान ब्रस्पति के आने पर ना तो वे स्यम उठे पर ना सवा सदो को उठने दिया देव गुरु ब्रस्पति जी इंद्रका यहे ओधत्या देख करके लोट के और कहीं एकांत में जा करके छिप के थोड़ी देर के पश्चात देवराज का माद दोतर गया उन्हें अपने गलती मालम होई वे अपने क्रित्य पर बड़ा पश्चा ताप करने लगे दोड़े दोड़े गुरु के यहां आई कि इन्तु गुरु जी तो पहले ही चलेगे थे निराश होकर के इंद्र लोटाई गुरु के बिना यग्य कुन कराई यग्य के बिना देवता शक्तिहीन होगे असिरों को ये बात मालम होगई उन्होंने अपने गुरु शुक्राचारे को सम्मती से देवताओं पर छड़ाई कर दी इंद्र को सर्ग छोड़ करके भागना पड़ा सर्ग पर असुरों का अधिकार हो गया प्राजित देवताओं को लेकर के इंद्र भगवान ब्रह्मा जी के पास की अपना सब हाल सुनाया द्रह्मा जी ने कहा तवश्टा के पुत्र विश्य रूप को अपना प्रोहित बिना करके काम चलाओ देटाओं ने ऐसा ही किया विश्य रूप बड़े विद्वान विदग्य और सिदाचारी थे किन्तु इनकी माता असुर कुल की थे इससे ये देटाओं से च्छिपा करके असुरों को भी कभी कभी भाग दे देते थे इससे असुरों के बल की विद्धी होने लगी इंदर को इस बात का पता चल गया उन्हें दूसरा कोई उपाए ही नहीं सुचा एक दिन वी शरूप एकांत में बैठे वेद्धिन कर रहे थे कि इंदर ने पीचे से जाकर के उनका सिर काट लिया इस पर उन्हें ब्रमहत्या लगी जिस किसी परकार गुरू ब्रस्वती जी पर सन्न हुए उन्हें यग्यादी करा करके ब्रमहत्या को प्रिथी जालव रिक्ष और इस्त्रियों में बांट दिया इंदर का फिर से सुर्थ पर अधिकार हो गया इधर तवश्टा रिशी ने जब सुना कि इंदर ने मेरे पुत्र को मार दिया है तो उन्हें बड़ा दुख हुआ अपने तब के प्रभाव से उन्हें उसी समय इंदर को मारने की इच्चा से एक बड़े भारी बलशाली द्यत्य वरिता सुर को उत्पन किया वित्त्रा सुर के प्राकर्म से संपुरन ते लोग के वह भी था उनके ऐसे प्राकर्म को देख करके देवराज इंदर भी डर गे दोड़े दोड़े ब्रहमा जी के पास के सब हाल सुना करके उन्हें ब्रहमा जी से वरित्त्रा सुर के कोप से बचने का कोई उपाए पूछा ब्रहमा जी ने कहा देवराज तुम किसी प्रकार वरित्त्रा सुर से बच नहीं सकते नहीं बड़ा बली तपस्षी और भगवत वक्त है उसे मारने का एक ही उपाए है कि नमिश अरन में एक महिर्शी धदीची तपस्या का रही है उगरत ताप के प्रभाव से उनकी हड़ियां वज्जर से भी अधिक मजबूत हो गई है यदि प्रोकार की चासे वे अपनी हड़ियां दे दे और उनसे तुम अपना वज्जर बनाओ तो वरिता सुर मर सकता है प्रमा जी की सलाह मान करके देवराज समस्त देवताओं के साथ नमे शेरन में मुचे उगरत पस्या में लगे हुए भगवान दधीची की उन्होंने भाती भाती से स्थोती की ताब रिशी ने उनसे वर्दान मांगने के लिए कहा इंदर ने हाथ जोड़ करके कहा ते लुक की मंगल कामना के निमत आप अपनी हड़ियां हमें दे दीची महिशी दीची ने कहा देवराज समस्त देवधारियों को अपना शेर प्यारा होता है स्विच्चा से इस शिरीद को जीवित अवस्ता में छोड़ना बड़ा कठीन होता है कि तो ते लुक की मंगल कामना के निमत मैं इस काम को भी करूँगा मेरी इच्छा तीर्थ करने की थी तो इंदर ने कहा ब्रहमन समस्त देवराज ने समस्त देवराज ने समस्त देवराज को नमेशेरन में बुलाया सभी ने रिशी की स्तुति की रिशी ने सब में शनान आजमन आधी किया और वे समाधी में बैठके जंगली गउने उनके शेर को अपने काटेदार जीव से चाटना अरंब गिया चारते चारते चमड़ी उड़ गई तब इंदर ने उनकी तब पूतर रिट की हड़ी निकाल ली उस एक महान शक्ति शाली तेजों में दिवी वज्जर बनाया गया और उसी वज्जर की साहिता से देवराज इंदर ने वित्रा सुर को मार करके तेलोकी के संकट को दोर किया इस परकार एक महान प्रोबकारी रिशी के अद्वी तियत त्याक के कारण देवराज इंदर बच गे और तीनों लोग सुखी हुई संसार के इतिहास में ऐसे उधारन बहुत थोड़े मिलेंगे जिन में स्विच्चा से केवल प्रोबकार के ही निमत जिन में मान प्रतिष्टा आदे अपना निजी स्वात कुछ भी ना हो अपने शीर को हस्ते हस्ते एक याचक को सौप दिया गया हो इसलिए भगवान द्धिची का ये त्याक प्रोबकारी संतों के लिए एक परमादर्श है द्धिची रिशी की और भी विशेष्टा देखिए श्री अश्नी कमारों को ब्रह्म विद्या का अपदेश दिने के कारण इंदर ने इनका मस्तक उतार लिया था फिर अश्नी कमारों ने इनके धड़ पर घोड़े का सिद चड़ा दिया और इससे इनका नाम अश्य शीरा विख्यातवा फिर इंदर ने इनके साथ इतना दोस्ट बरताब किया था उसी इंदर की महिर्शी ने अपनी हड़ी दे करके सहायता की संतों की उदारता ऐसे ही होती है वज्जर बनने के बाद जो होड़ीयां बची थी उन्हीं से शिव जी का पिना के धनुश बना था दतीची भर्मा जी के पुत्र अथरवा रिशी के पुत्र थे साब्रमती और चंद्रभागा के संगम पर इनका आश्रम था श्री भक्त माल में प्रवु प्राप्ति के मार का अंसरन करने वाले भक्त भक्त सुधन्मा चंपत्पुरी के राजा हंस ध्वज बड़े ही धर्मात्मा प्रजापालक शोरवीद और भगत भक्त थे उनके राज की ये विशेष्टा थी कि राज कुल तथा प्रजा के सभी पुरुष एक पत्नी वरत का पारण करते थे जो भगवान जी का भक्त नहीं होता या जो एक पत्नी वरती ना होता मैं चाहे जितना विद्वान या शूरवीर हो उसे राज में आश्रे नहीं मिलता था पुरी प्रजासदाचारी भगवान जी की भक्त धान प्रायन थी पान्दों का अश्य मेंगी यग्य का घोड़ा जब जंपक पुरी के पास पहुचा तब महराज हंसद्वज ने सोचा मैं वरिद्ध हो गया पर अब तक मेरे नेत्र शिरिक रिश्य चंद्र के दर्शन से स जनम उन श्याम संदर भवन मोहन के शिरी चर्णो के दर्शन से सहल हो जाएका घोड़े की रक्षा के लिए गांडीव धारी अर्चन पर दुमन आदी महारतियों के साथ उनके पीछे चल रहे थे यही सब को पता था कि इंतुर राजा को पार्थ सार्थी शिरिकीश चंद् के दर्शन करने थे अश्या पकर करके बांध लिया गया राजगरु शंक तथा लिखित की आग्या से ये गोशना कर देगी कि अमुक समय तक सब योधा रन शेतर में बस्तित हो जाएं जो ठीक समय पर नहीं पहुंचेगा उसे उबलते हुए तेल के कड़ाए में डाल दिय जाएगा राजा हंस द्वज के पांच पुतर थे सुबल सुरत साम सुदर्शन तता सुधन्मा छोटे राजकुमार सुधन्मा अपनी माता के पास अग्याले ने पूची वीर माता ने पुत्र को हिद्ध से लगाया और आदेश दिया बेटा तो युद्ध में जा और को मत ले आना मैं तो मुक्ती डाता हरी को पाना चाती हूं तुम वही करमकार जिससे शिरिकिष्न पर सन्हों वे भग्त वसल हैं यदि तु अरजन को युद्ध में च्छका सके तो वे पात की रक्षा के लिए अवश्याएंगे वे अपने भग्त को कभी छोड़ नहीं सकत देख तुम मेरे दूद को लजजित मत करना शिरिकिष्ट को देख करके दरना मत शिरिकिष्ट के सामने युद्ध में मरने वाला मरता नहीं ये तो अपने 21 पीडियों को तार दिता है युद्ध में लड़ते हुए पुर्शुत्तम के समुख तो यदि वीर गती प्राप्त करेगा तो मुझे सच्ची परसंता होगी धन्य माता सो धन्य माता की आग्या सिविकार की बेहन कुबला से आग्या तथा प्रोच साहन प्राप्त करके वह अपने अंत्यपुर में गए द्वार पर उनकी सती पत्नी प्रभावती पहले से पूजा का धाल सजाए पती की आर्थी उतारने को खड़ी थी उसने पत्य की पूजा करके प्राथ्रा की नाथ आप अरजुन से संग्राम करने जा रही जा रही है मैं चाहती हूँ कि आपके चले जाने पर एक अंजली देने वाला पुत्त रही सुधनमा ने पत्नी को समझाना जाए पर्वे पतीवरता थी, उसने कहा मेरे सामी मैं जानती हूँ कि शरी किस चंदर के समी पर जाकर कोई इस संसार में लोड़ता नहीं है मैं तो आपकी दासी हूँ आपकी इच्छा और आपके हित में ही मेरा हित है मैं आपके इस मंगल प्रस्थान में बादा नहीं देना चाहती इस दासी की तो एक तुछ प्राथना है आपको वे प्राथना पोर्न करने चाहिए अनेक परकार से सुधन्वा ने समझाना चाहा किन्तो अंतमे प्रभावती को भिज़ी हुई सती नारे की धरम सम्मत प्राथना वे अस्विकात नहीं कर सके वहां से फिर शिनान प्राना याम करके वे युद्ध के लिए रत पर बैठे उधर युद्ध वहुई में महराज हंस दवज अपने चारो राजकमारों के साथ पहुँचे सभी शूर एकत्र हो गई किन्तु समय हो जाने पर भी जब सुधनवा नहीं पहुचे तब राजा ने उन्हें पकड़ लाने के लिए कुछ सैनिक भेजे सैनिकों को सुधनवा मार्ग में ही मिल गे पिता के पास पोच करके जब उन्हें विलंब का कारण बताया तब क्रोद में भरकर के महराज कहने लगे तो बड़ा मूर्ख है यदि पुत्र होने से ही सद्गति होती हो तो सभी कुकर शुकर सर्ग कहीं चले जाएं तेरे धरम तथा विचार को धिकार है शिरिकिष्चंद्र का नाम सुन करके भी तेरा मन काम के वश्योग्या ऐसा कामी भगवान से भी मुखक पुत्र का तो तेल में उबल कर ही मरना ठीक है राजा ने विवस्था के लिए प्रोष्टों के पास दूत भीजा धरम के मरमख्य समरीतिव के रचैता रिशी शंख और लिखी तो बड़े करूती थे उन्हें दूत से कहा राजा का मन पुत्र के मों से धरम भस्त हो गया है जब सब के लिए एक ही आग्या थी तब विवस्था पूछने की क्यों होई शक्ता हुई जो मंद बुत्ती लोब मो या भे से अपने वच्णों का परण नहीं करता उसे नरक के दारन दुख मिलते हैं हंस धोच पुत्र के कारण अपने वच्णों की आज जूटा करना चाता है ऐसे धरमी राजा के राज़े में हम नहीं रहना चाते इतना कह कर वे दोनों रिशी चल पड़े दोच से समाज अरपा करके राजा ने मंत्री को आदेश दिया सु धन्वा को उबलते तेल के कड़ाए में डाल दो इतना आदेश देकर वे दोनों प्रोच्तों को मनाने चलेगे मंत्री को बड़ा दुख हुआ कि उस धन्वा ने उन्हें करतव्य पालन के लिए दिर्टा पुरक समझाया पिता की आग्या का सदपुत्र को पालन करना ही चाहिए ये उसने निश्चे किया उसने तुलसी की म अगले में डाली और हाथ जोड करके भगवान जी से प्रात्रा की प्रभू, गुबिंद, मुकंद, मुझे मरने का कोई भे नहीं है, मैं तो आपके चरनों में देत्याक करने ही आया था, प्रंतो मैं आपका प्रत्रक्ष दर्शन नहीं कर सका, यही मुझे दुख है, मैंने आपका त्रिस्कार करके बीच में काम की सेवा की क्या इसलिए आप मेरी रक्षा को अपने अभे हाथ नहीं बढ़ाती पर मेरे सामी जो लोग कस्ट में पढ़ करके भई से व्याकुल हो करके आपकी शरन देते हैं उन्हें क्या सुक्षी प्राप्ती नहीं होती मैं आपका ध्यान करते हुए शरीर छोड़ रहा हूँ आपको अवश्य पराप्त होंगा किन्तों लोग कहेंगे कि सुधन्मा वीर होकर भी कडाई में जल करके मर के मैं तो आपके भगत अर्जुन के बानों को अपना शिर भीट करना चाता हूँ आपने अनेक भगतों की टेक रखी है अनेकों की इच्छा पूर्न की है मेरी भी इच्छा पूर्न कीजिए अपने इस चरन आशिरत की टेक भी रखी है इस अगनी दासे बचाकर इस शिरीर को अपने चर्णों में गिरने दीजिए इस परकार प्रात्ना करके हो है गोबिंद है हो शिरी क्रिश्ण आदि भवन नामा को पकारते हुए सुधन्मा कड़ाई के खोलते तेल में कुद पड़े एक दिन परलाद के लिए अगनी देव शीतल हो गए थे एक दिन ब्रजबालकों के लिए मियूर मुक्टी ने दामा नगनी को पी लिया था आज सुधन्मा के लिए खोलता तेल शीतल हो गया सुधन्मा को तो शीर का भान ही नहीं था वे तो अपने शिर्किश्ट को पकारतने उनका नाम लेने में तलीन हो गए थे किन्तो देखने वाले आश्चेरियों भी मूड हो रहे थे खोलते तेल में सुधन्मा जैसे तैद रहे हो उनका एक रूम तक जुलस भी नहीं सका था ये बात सुंकर के राजा हंस दवजवी दोन प्रोष्टों के साथ वहाँ आए शद्धारहित तार्किक प्रोहित श्यंक को संदे हुआ अवश्य इसमें कोई चाला की है भला तेल गरम होता तो उसमें सुधन्मा बचा कैसे रहता कोई मंत्रियां ओस्ती का प्रयोग तो नहीं किया गया तेल की प्रिच्छा के लिए उन्होंने एक नारियल कडाहे में डाला उबलते तेल में पढ़ते ही नारियल भूट किया उसके दो टुकडे होगे और उचल करके वे बड़े जोर से शंक और लिखित के सिर में लगे आप उनको भुवान जी के महत्तों का ग्यान हुआ सेखों ने से उन्होंने पूछा कि सुधन्वा ने कोई ओष्टी शीर में लगाई किया अथवा उसने किसी मंतर का जब किया क्या सेखों ने बताया कि द्राशकवार ने ऐसा कुछ नहीं किया में प्रारंब से भगवान जी का नाम ले रहे थे अब शंक को अपने अपराद का पता लगा उन्हें कहां मुझे दिकार है मैंने भगवान जी के एक सच्चे भग परसंदे किया प्राश्चित करके प्रांत्यागने का निश्चे करके शंक मुनी उसी उबलते तेल के कड़ाई में कूद पड़े किन्तो सुधन्मा के प्रभाव से उसके लिए भी तेल शीतल हो गया मुनी ने सुधन्मा को हिद्दे से लगा लिया उन्हेंने कहा कुमार तुमें धन्य है मैं तो ब्रामन होकर शाष्ट्र पढ़कर भी असाधू हूँ मौर्खों में वो धीमान और विद्वान तो वही है जो भगवान शिरकिश का समरन करता है तुमारे शपर्ष से मेरा ये अधम दे भी आज पित्र हो गया तुम जैसे भगवान जी के भगतों का तो दर्शन ही मनुश्य जीवन की परम सभलता है राजकुमार आप तुम इस तेल से निकलो अपने पिता भाईयों और सेना को पावन करके मेरा भी उधार करो ते लोकी के स्वामे श्रीकिशन जिनके साथ ही बनते हैं उन धन और धर अरजन को संग्राम में तुम ही संतुस्ट कर सकते हैं मुनी के साथ सुधन्मा कडाहे से बाहर आए राजा हंस धोच ने अपने भगत भगत पुत्र का समाधर किया और उन्हें शीरवात दिया पिता की आग्या से सुधन्मा सेना नायक हुए अरजन की सेना से उनका संग्राम होने लगा सुधन्मा के शोरे के कारण पांड़ाउ दल में खल भली मचगी वरिश के तूपर धुमन, कृत वर्मा, साथ्त की आदी वीरों को उस ते जसी ने घायल करके पीछे हटाने को वश्य कर दिया अंत में अरजन सामनी आई, अरजन को अपनी शोर्ता का कुछ दरपिवी था किन्तो सुधन्मा तो किवल शाम संदर के भरोसे युद्द का रहे थी भुवान जी को अपने भग्द का परभाव दिखलाना था बालक सुधन्वा को अपने सामने दे करके पार्थ को बड़ाचरी हुआ सुधन्वा ने उससे कहा विजे सदा आपके रत पर शिर्किष चंद्र सार्थी के स्थान पर बैठे आपके रक्षा किया करते थे इसी से आप सता विजय होते रहे आज आपने अपने उन समर्थ साथी को का छोड़ दिया मेरे साथ युद्ध करने में शिरिकिष्ट ने तो आपको नहीं छोड़ दिया आप अब उन मुकंदस से रही थें ऐसी दिशा में मुझसे संगराम कर भी सकेंगे या नहीं तो सुधन्वा की बातों से अर्जिन करुद्ध होगे उनने बान वर्षारंब कर दी प्रन्तु हसते हुए सुधन्वा ने उनके बानों के टुकडे टुकडे उड़ा दी अर्जुन के दिवे अस्त्रों को भी राशकुमार ने व्यत्थ कर दिया स्यम पार्थ घायर होगे उनका सार्थी मर कर खिर पड़ा सुधन्मा ने फिर हस करके कहा धनन जे मैं तो पहले ही कहता था कि अपने सरवग्य सार्थी को छोड़ करके आपने अच्छा नहीं किया आपका सार्थी मारा गया आप मेरे बानों से घायल होगी है अब भी शीकरता से अपने उस शाम रूप सार्थी का समरन कीजी अर्जुन ने बाए हाँच से घोड़ों के डोरी पकड़ी एक हाँच से युद्ध करते हुए ये भगवान जी को मन ही मन पकारने लगे उनके समरन करते ही श्रीकिश चंदर प्रकट होगे उनने अर्जुन के हाँच से राथ को रशीम ले ली सुधन्मा और अर्जुन दोनों ने भगवान जी को परनाम किया तो धन्मा के नित्र अनंद से खेल उठे जिसके लिए उसने युद्ध में अर्जुन को छिकाया था एक कारे तो अब बुरा हुआ कमलो चंद श्रीकिश चंदर आगे उनके दर्शन करके एक कितात हो गया अब उसे भला और क्या चाही उसने अर्जुन को ललकार कर ललकारा पार्थ आपके ये सरसंबर साथ ही तो आगे अब तो आज मुझे पर विज़े पाने के लिए कोई पर्तिग्या करें अर्जुन को भी आवेश आगया उन्होंने तीन बान निकाल करके पर्तिग्या की इन तीन बानों में यदि मैं तेरा संदर मस्तक न कारतूं तो मेरे पूरज पुन्य हीन होकर नरक में गिर पड़े अर्जुन की पर्तिग्या सुन करके सधन्वा ने हाथ उठा करके कहा ये शिरिकिष्न शाक्षी हैं इनके सामने ही मैं तुमारे इन तीनों बानों को काट ना दूँ तो मुझे खोर गती पराप्त हो ये करके सुन्वा ने शिरिकिष्न तथा अर्जुन को बानों से खाहिल कर दिया उनके रत को कुछ तोड़ डाला बानों से मार करके उनके रत को कुमार के चाक की भाती गुमाने लगा चार सो हाथ पीछे हटा दिया उस रत को बगवान ने कहा अर्जुन सुधन्वा बहुत बांखावीर है मुझसे पूछे बिना परतिग्या करके तुमने अच्छा नहीं किया जैद राथ वद के समय तुमारी परतिग्या ने कितना संक्ट पस्थित किया था ये तम भूल कैसे कि सुधन्वा एक पत्नी वरत के परभाव से महान है और इस विशे में हम दोनों पिछड़े हुए हैं अर्जुन ने कहा गोविंद आप आगे फिर मुझे चिंता ही क्या जब तक आपके हाथ हैं मेरे रत की दोरी है मुझे कौन संक्ट में डाल सकता है मेरी परतिग्या अवश्य पुरी होगी अर्जुन ने एक बान चड़ाया भगवान जीने अपने गुवरधन धारन का पुन्य उस बान को अर्पित किया बान चुटा कालागनी के समान वहब बान चला सुधन्वा ने गुवरधन धारी श्रीकिश का सम्रन करके बान मारा और अर्जुन का बान तो टुकड़े होकर गेर पड़ा पिठ्थी कापने ले देटावी आश्चेरे में पड़ गे भगवान जी की आग्या से अर्जुन ने दूसरा बान चड़ाया बाक्त वस्त्सल प्रभु ने उसे अपने बहुत से पुन्य अर्पित किये सुधन्वा ने श्रीकिश जंद्र की जय कहकर के अपने बान से उसे भी काट दिया अर्जुन उदास होगी रान भुई में हाहाकार मच किया तीवता सुधन्वा की परचंचा करने लगी अब तीसरे बान को भगवान जी ने अपने राम अवतार का पूरा पुन्य दिया बान के पिछले भाग में प्रमा जी को तथा मध्यमे काल को परतिश्टित किया नोग परवे सियम एक रूप से बैठे तो अर्जुन ने वहबान भगवान जी के अदेश से ध्रुश पर चड़ाया सुधन्वा ने कहा नाथ आप मेरा वद्ध करने सियम बान में स्थित होकर आ रहे हैं ये मैं जान गया हूँ मेरे सामी आओ रान भवी में मुझे अपने शिरी चर्णो का आश्रे देकर किर्दात करो अर्जुन तुमें धन्य है शाक्षात नाराएन तुमारे बान को अपना पुन्य ही नहीं देते सियम बान में स्थिंत भी होते हैं विजे तो तुम्हारी ही है ही किन तो भूलो मत मैं इनी श्रीकिश की किरपा से इस बान को भी अवश्य काट दूँगा बान छूटा सुधन्वा ने पकार की भक्त वस्सल गविंद कीजे और बान मार दिया भक्त के परभाव को काल देवतार हुक ले ये संबह नहीं अर्जुन का बान बीच में ही कटके दो टुकड़े हो गया सुधन्वा की परतिग्या पुरी हुई अब अर्जुन का प्रन पूरा होना था बान कट गया पर उसका अगला भाग गिरा नहीं उस आदे बान नहीं उपर उठकर के सुधन्वा का मस्तक काट दिया मस्तक हीन सुधन्वा के शीर ने पांड़ा उसेना को तैस नैस कर दिया और उसका सिर भगवान जी के चर्नों में जाकर के किरा शीर किष्च चंदर ने गोबिंद मुकंद हरी कहते हुए उसमत स्थक को अपने हाथों में उठा लिया इसी समय परम भगतस धन्वा के मुख से एक ज्योती निकली और सब के देखते देखते रह शीर किष्च चंदर के मुख में परविष्ट हो गई